आप सभी लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक फ़ोटो देख रहे होंगे और मुझे लगता है कि आप सभी लोगों ने इनका नाम जरूर सुना होगा। ये हैं खेसारी लाल यादव। और आप देखिए किसी ना किसी कारण बस ये हमेशा चर्चा में बने रहते हैं। कभी आप देखिए अपनी मूवियों के कारण, गानों के कारण, कई बार आप देखते हैं मानवता इंसानियत के कारण लोगों की मदद करते हुए दिखाई देते हैं। और कभी-कभी आप देखते हैं कि अपनी लाइफ स्टाइल के कारण भी चर्चा में रहते हैं और ये विवादों में काफ़ी घिरे भी रहते हैं। और इन पर पवन सिंह जो आप देखते हैं कि वो भी एक्टर हैं, उनसे विवादों के कारण भी इनका चर्चा में रहना बना रहता है। तो आज हम लोग खेसारी खेसारी लाल यादव के बारे में एक सामान्य जानकारी देखेंगे। अगर आपकी भी दिलचस्पी है इस तरह के एक्टरों के बारे में जानने की तो आपके पास पर्याप्त जानकारी इनके बारे में रहेगी। आपके स्क्रीन के सामने आपको फोटो भी दिखाई दे रही होगी, कुछ पिक्चर्स और भी आप देख रहे होंगे। ये आप देखेंगे इनका परिवार है और जिनसे इनका विवाद चलता है पवन सिंह, और पवन सिंह भी काफ़ी आप देखिए विवादों में हमेशा बने रहते हैं। तो इनके बारे में भी हम लोग जब भी समय मिलता है तो उन पर भी बात करेंगे। तो पवन सिंह के विवादों में जब इन दोनों के विवाद की बात होती है तब भी खेसारी लाल यादव का नाम आता है, चर्चा में आ जाते हैं। अगर हम लोग इनके असली नाम की बात करें, वास्तविक नाम की बात करें, खेसारी लाल यादव इनका वास्तविक नाम है, लेकिन इन्हें जिस नाम से प्रसिद्धि मिली हुई है वो है खेसारी लाल यादव। क्या है? खेसारी लाल यादव हट जाता है। इनका जन्म होता है 15 मार्च 1986 को छपरा बिहार में इनका जन्म हुआ था। एक बार आप लोग भारत के map में बिहार को भी देख लीजिए, ये आपको बिहार देखने को मिलेगा। इसकी राजधानी पटना है और आप सभी जानते हैं कि यहाँ विधानसभा में 243 सीटें हैं, विधान परिषद में 75 सीटें हैं, राज्यसभा में 16 सीटें हैं, लोकसभा में 40 सीटें हैं। बिहार से लगे हुए राज्य आप देखेंगे उत्तर प्रदेश हो गया, झारखंड हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा नेपाल से लगती है, नेपाल इसका पड़ोसी देश है। और आप देखेंगे अगर हम लोग इनके जीवन साथी यानी कि पत्नी की बात करें तो चंदा देवी इनकी पत्नी का नाम है। इनके दो बच्चे हैं। अगर हम लोग इनकी शिक्षा की बात करें तो महेंद्र नाथ संस्कृत प्राथमिक सह माध्यमिक स्कूल से इन्होंने अपनी शिक्षा पूरी की हुई है, पढ़ाई पूरी की हुई है। और काम की बात करें तो आप सभी जानते हैं कि इनका अभिनेता हैं, संगीतकार हैं, गायक और नर्तक भी हैं। कौन? खेसारी लाल यादव। और आप सभी जानते हैं कि खेसारी लाल प्रारंभ से ही लोक गायक के साथ साथ एक अच्छे नर्तक भी रहे हैं। शुरुआत में उन्हें भोजपुरी गायक बनने के लिए बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ा। कई बार आपने देखा होगा ये इंटरव्यू में कहते भी रहते हैं कि इन्होंने भैंसें चराई, इन्होंने लिट्टी चोखा भी बेचा।
इस कार्य के लिए पैसों का होना बहुत ज़रूरी था। पैसों को इकट्ठा करने के लिए उन्हें लिट्टी चोखा बेचना पड़ा। कुछ सालों बाद उन्होंने भोजपुरी एल्बम में गाना शुरू किया और जिससे उन्हें उत्तर प्रदेश, बिहार, झारखंड और जहां भोजपुरी बोली जाती है वहां उनके गीतों को बेशुमार प्यार मिला है। खासकर आप देखिए बिहार और उत्तर प्रदेश और झारखंड में कुछ ज़्यादा ही आप देखेंगे भोजपुरी गाने सुने जाते हैं। और अगर आप लोगों को देखते होंगे कि बिहारियों से आप जब मिलते होंगे, उत्तर प्रदेश के लोगों से जब मिलते होंगे, तो बिहारी ज़रूर आप देखते हैं कि गाना सुनते हैं भोजपुरी। और आप देखेंगे और इसमें उन्हें उन्होंने सैकड़ों भोजपुरी हिट गीत गाए। पेवा गए रे हमर सऊदी रे भौजी, सैया अरब गईले ना और सैया आईबा की ना आईबा व लहंगा में मीटर उनके प्रसिद्ध एल्बम गीत रहे हैं। और इन्हीं के लिए आप देखिए कि इन्हें अश्लीलता का एक तरह से इन पर आरोप लगता रहता है कि ये भोजपुरी मूवियों में, गानों में अश्लीलता फैलाते रहते हैं। इस तरह के गाना रहते हैं, दो मीनिंग निकलते हैं इनके गानों से। 2012 में आई भोजपुरी फिल्म साजन चले ससुराल से इन्होंने अपने फिल्मी करियर की शुरुआत की और जिससे इन्हें काफ़ी लोकप्रियता भी मिली और यह एक एक के बाद एक लगातार भोजपुरी हिट मूवी देते रहे हैं। उन्होंने देश ला, दिनेश लाल यादव, निरहुआ, पवन सिंह जैसे कई बड़े अभिनेताओं के साथ काम भी किया है। संत कबीर नगर के जखनिया मेहंदूपार गांव में उनकी इस कठिन मेहनत की सराहना हुई। उनकी फिल्म साजन चले ससुराल बहुत ही हिट रही। वहीं से उनकी कामयाबी ने शोर मचा दिया और पूरे गांव के लोगों ने उनकी फिल्म को भी माँ लहड़ा बाली से हिट होने की कामना की। 2012 में रिलीज हुई उनकी फिल्म साजन चले ससुराल ने उन्हें रातों रातों भोजपुरी स्टार यानी कि अभिनेता बना दिया। अपनी शुरुआती दिनों में वह रामायण और महाभारत में गाते भी थे। उनका पहला एल्बम 2008 में आया था और कुछ शुरुआती फिल्म प्रसिद्ध गाने सैया अरब गईले ना, ए पियावस रहे सऊदी रे भौजी माल मेला में भेटाई। 2004 में क्वेन कोयलांचल के गाने में ए के फोर्टी सेवन से एक गायक के रूप में बॉलीवुड में पर्दापण किया इन्होंने। 2016 में उन्होंने ग्लोबल बाबा फिल्म के लिए अपना दूसरा बॉलीवुड गाना होली में उड़े गुलाल गाया था। 2017 में उन्होंने सबरंग फिल्म अवार्ड्स में सर्वश्रेष्ठ पार्श्व गायक का पुरस्कार भी जीता था और उस वर्ष उनके उल्लेखनीय गीत थे कौना देवता के गड़ल सवाराल और जान गईनी ए हो जान। 2018 में उन्होंने सबसे लोकप्रिय गीत ठीक है मैं एक ऐसे एक में रिलीज किया था मैं से और 2020 में उन्होंने अपना तीसरा बॉलीवुड गाना सोनी म्यूजिक इंडिया द्वारा निर्मित लड़की पटाना रिलीज किया था। इस तरह के कई गानों आप देखते हैं कि भोजपुरी में गाते रहते हैं और ये भोजपुरी भाषा ही अलग ही रहती है।
2021 में उनका दूसरा बॉलीवुड सिंगल तेरे मेरे दरमियान रिलीज हुआ। खेसारी ने बॉलीवुड रैपर बादशाह के साथ भी प्रसिद्ध गीत हिंदी गीत पानी पानी के भोजपुरी संस्करण में सहयोग किया और इसे मूल रूप से आस्था गिल और बादशाह ने गाया था और सरे सारे गामा के तहत भोजपुरी संस्करण जारी किया गया था। बादशाह ने भोजपुरी भाषा में रैप रैप भी किया हुआ है और YouTube पर अपलोड होने के 60 मिनट के भीतर इस गाने को 10 लाख से अधिक बार देखा गया था। ऐसा करने वाला यह पहला भोजपुरी गाना बन गया और उन्होंने गायक और संगीत संगीतकार सिप्रा गोयल के साथ अपने अगले बॉलीवुड एकल में रोमांटिक राजा में काम किया, जिसे मुदस्सर खान द्वारा कोरियोग्राफ किया गया और गीत कृपा कुणाल वर्मा द्वारा लिखे गए थे। और जैसा कि आप सभी को बता चुका हूं कि विवादों से भी इनका काफ़ी गंभीर नाता माना जाता है। अश्लीलता फैलाने का आरोप लगा था, लेकिन इनका मानना है और कई लोगों का ऐसा मानना है कि भोजपुरी में अश्लीलता की शुरुआत खेसारी लाल ने नहीं बल्कि पहले भी कुछ अश्लील गाने आ चुके थे और इन्हें कुछ पुरस्कार भी दिए गए हैं। खेसारी लाल यादव को 2016 में इन्हें सर्वाधिक लोकप्रिय अभिनेता का खिताब मिला था। 2018 में इनकी मूवी मेहंदी लगा के रखना में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता के लिए इन्हें सबरंग पुरस्कार दिया गया था। 2019 में इनकी फिल्म संघर्ष में अच्छा परफॉर्मेंस के लिए इन्हें सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का भोजपुरी सिनेमा पुरस्कार भी दिया गया था। और आप देखेंगे कि इस तरह से इनका सफ़र अभी तक रहा है। आगे भी इनकी मूवियाँ आती रहती हैं, आने वाली होंगी, उन्हें भी देखते रहिएगा। आप लोग बताइएगा कि आपको किस तरह के लगते हैं खेसारी लाल यादव।